नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल टेक वाइन पर आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे आप जीना AI के स्वैक्स क्लेम कर सकते हैं इन स्वैक्स में आपको बैग, कीरिंग, नोटबोक्स, पैन, स्टिकर्स, पोस्ट कार्ड्स और फ्रिज मैगनेट्स दिये जा रहे हैं इन स्वैक्स को क्लेम करने के लिए कुछ जैदा कॉंपलेक्स चीजे नहीं करनी हैं बलके कुछ सिंपल स्टेप्स करने हैं, जो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं सो विदाउट टेकिंग मच आफ यूर टाइम, लेट्स स्टार्ट दा वीडियो प्रोसेस की डीटेल में जाने से पहले, मैं आपको कुछ लिंग्डेन पोस्ट शो करता हूं जहां पर लोगों ने पोस्ट किया है कि कैसे उन्होंने जीना AI के स्वैक्स अरंड किये हैं जैसे आप यहां देख सकते हैं, एहमद, अनुष्का, हेमंद, और राहुल महातो इन सभी ने Jina AI के Swags क्लेम किये हैं और इन सभी के पोस्ट आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं तो अगर आप भी ऐसे Jina AI के Swags क्लेम करना चाहते हैं तो वीडियो को end तक देखें इस पूरे इवेंट को दो टियर सिस्टम में बाटा गया है पहला Supporters और दूसरा Advocates इन दोनों टियर के अलग-अलग Swags हैं तो चलिए दोनों टियर को Explore करते हैं टियर 1 Supporters अगर आप इस टियर से Swags के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको Jina AI का Post Card, Stickers और Fridge Magnet दिये जाएंगे और इस टियर को Complete करने के लिए आप देख सकते हैं जैसा यहां लिखा है इसका मतलब आपको Jina Boot Camp के तीनों Beginners, Intermediate और Advanced Level के Quiz सॉल्व करने होंगे और अपना Certificate किसी भी Social Platform लाइक LinkedIn पर शेयर करना होगा तो चलिए इस Boot Camp को Explore करते हैं यहां अगर आप नीचे Scroll Down करते हैं तो यहां आप तीनों Levels को देख सकते हैं Beginners Track, Intermediate Track और Advanced Track आपको इन तीनों Track के लिए Certificates Earn करने होंगे तो आप Tier 1 के Swags के लिए Apply कर सकते हैं अगर आप नीचे Scroll Down करते हैं तो यहां पर Get Certified का Option दिया गया है आपको इस पर Click करना है और Click करते ही आपके सामने कुछ ऐसा Interface Open हो जाएगा इसमें नीचे Scroll Down करने पर आप देख सकते हैं यहां पर आपको कुछ Video Lectures दिये गये हैं आप चाहे तो इनको Attent कर सकते हैं लेकिन हमें Mainly इस Level का Certificate Earn करना है उसके लिए हमें इस Quiz को Solve करना होगा तो आपको इस Quiz पर Click करना है और आपके सामने एक Quiz Open हो जाएगा Now you have to solve this Quiz and you will get the Certificate for Beginner's Level To pass this Quiz, you will have to at least score 80% or above उसके बाद Same आपको ऐसे ही Intermediate Track और Advanced Track के लिए अपने Certificates Earn करने हैं और उन्हें अपने Social Media पर Post करना है उसके बाद आप Tier 1 Swags के लिए Apply कर सकते हैं For an Example, आप इस LinkedIn Post पर देख सकते हैं कि दिपांशु ने अपने 3 लेवल के Certificates Post किये हैं जैसे यह Certificate Beginner's Level का है, यह वाला Advanced Level का और यह वाला Intermediate Level का तो आपको भी ऐसे ही इन Certificates को Earn करना है और अपने Social Media पर Post करना है Now Tier 2 Advocates इस Tier के Swags क्लेम करने के लिए आपको एक Project बनाना होगा जैसा यहां लिखा है, if you have created a unique project using Jina with a blog post describing the workflow behind the project and showcase the project on our Slack community तो आपको इस Tier के Swags क्लेम करने के लिए एक Project बनाना होगा जिसमें आपने Jina AI का यूज किया है and you will have to share that project using any blog post like Medium etc. या आप अपने Project को इनकी Community पर भी Show कर सकते है and for this Advocate level you will get Swags like Keyring, Pen, Notebook, Tote Bag etc. आप इन Swags की Pick इन Images में देख सकते हैं तो अगर चीजों को Summarize करें तो आपको इन दोनों Tier में से एक Tier को Complete करना है उसके बाद आप Swags के लिए apply कर सकते हैं Now let's see how to apply for Swags अगर आप इंडिया से belong करते हैं तो आपको यह पहला वाला form fill करना है Otherwise you will have to fill this second form जैसे ही आप इस form को open करते हैं तो आप यहां देख सकते हैं कि आपको कुछ basic details provide करनी है like email, name यहां पर आपको वो name type करना है जो आपने Gena Slack Community में use किया है उसके बाद you have to share your GitHub profile here, type your full mailing address, mailing address country, after that please fill the phone number और उसके बाद यहां पर आपको option दिया गया है कि आप कौन से tier के लिए swags चाते हैं like tier 1 supporter और tier 2 advocate तो आपको अपने accordingly इस option को select करना है और उसके बाद next option पर click कर देना है उसके बाद और भी कुछ basic terms and conditions आपको accept करनी होगी और फिर finally आपको form submit करना है और आपको अपने Gena AI Swags मिल जाएंगे इसी main page पे आप नीचे scroll down करेंगे तो देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है इसका मतलब आपको swags मिलने में 2-3 मन्त का time लग सकता है तो इस topic के लिए बस इतना ही और अगर आप geeks for geeks के swags भी claim करना चाते हैं तो please check out this video और आप इसे काफे सारे लोगों की request आई कि please upload the solutions for daily questions of geeks for geeks event तो इस solutions के लिए एक telegram group बना दिया गया है और इस group का link आपको नीचे description में मिल जाएगा तो अगर आपको solutions में help चाहिए तो आप इस group को join कर सकते हैं वीडियो को end करने से पहले अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल टेक्वाइन इट रियली मेंस अलोट एंड मोटिवेट्स मी तो ब्रिंग मोर कंटेंट फोर यू वार दे नेक्स ताइम स्टे सेफ स्टे हेल्दी झार झार एंड वीडियो तो